Hello everyone, my name is Aditya Malik and welcome to St Peter's Law Academy. आज हम लोग देखने वाले हैं CLAT 2024 का जो आपके पास पेपर हुआ था, वहाँ से जो मैथ्स का सेक्शन आया था। देखिए मैथ्स के आपके पास ऑलमोस्ट 11 से 12 क्वेश्चंस आते हैं और दो पैसेज बेस पे थी जहाँ से हमें देखना है कि कैसे आपके पास क्वेश्चंस आने वाले हैं। फर्स्ट पैसेज कुछ ऐसा है, इसके बेसिस पे सिक्स क्वेश्चंस है, एक एक करके हर क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम सेकंड पैसेज डेटा को समझना है कि डेटा पे देखो केसले डीआई क्या होता है, जो डेटा इंटरप्रिटेशन में आपके पास सिंगल वन लाइनर क्वेश्चंस होते हैं, डेटा को टेबल की फॉर्मेट में ऑलरेडी दिया होता है, यहाँ पे टेबल की फॉर्मेट में बनाना पड़ता है। आपको पहले लैंग्वेज की फॉर्मेट में दिया होता है जिसको हम कहते हैं केसेस, ठीक है, तो पैसेज के फॉर्मेट में कोई चीज़ गिवन है, इससे हम लोग पहले टेबल बनाएंगे और टेबल बनाने के बाद जैसे जैसे सॉल्व करेंगे। थोड़ा सा बेसिक अंडरस्टैंडिंग, जनरली परसेंटेज और रेशियो के बेस पे ही आपके पास क्वेश्चन। सेकंड वाला भी आप पैसेज देखेंगे तो वो भी परसेंटेज और रेशियो के बेस पे ही है। डेटा को पढ़ना है कि क्या आपके पास गिवन है। जैसे फर्स्ट लाइन को देखिए, फर्स्ट में क्या है, अब देखो पहले तो जनरल डेटा दिया हुआ है यहाँ से, पहले इनिशियली यहाँ तक लेकर टोटल जनरल डेटा आपके पास। ऑटोमोबाइल्स है जो हमारे पास most preferred mode of transport है, वहां से बोला गया vehicles have been developed run on diesel. जो व्हीकल्स हमारे पास है वो डीजल पे रन कर रहे हैं और पेट्रोल पे और इलेक्ट्रिसिटी। बेसिकली क्या है कि तीन तरह के व्हीकल्स आपको दे रखे हैं। आपको डेटा को अगर इनिशियली या यहाँ से छोड़ देना, इनिशियल पे भी आप बाद में भी आए तो भी कोई दिक्कत नहीं है। आपने बोला कि भाई जनरल बातें कर रखी है, कुछ व्हीकल्स की बातें कर रखी है और तीन तरह के डीजल व्हीकल्स, पेट्रोल व्हीकल्स और इलेक्ट्रिसिटी। अभी क्या, there is which is remarkable innovative development during a survey. एक सर्वे यहाँ पे आप देखो, सर्वे का डेटा आपके पास आगे कुछ बातें कर रखी है। During a survey about the percentage by distribution, जो चीजें आपको गिवन है उसको देखिए ध्यान से। आपको गिवन है percentage wise distribution, percentage wise distribution of cars in four different. अब ये आपके पास एक और जनरल इंफॉर्मेशन है कि तीन तरह के तो व्हीकल्स है और बाकी आपके पास चार तरह के स्टेट्स है। इसको आगे नाम किया होगा एबीसीडी या फिर one two three four. The information regarding the फिर आपके पास है the total number of the cars for which the data was collected by thousand. अब ये सबसे इंपॉर्टेंट इंफॉर्मेशन यही है कि टोटल जो नंबर ऑफ गाड़ियां हैं हमारे पास वो कितनी है, एट थाउजेंड है। Total number of the cars for which the data was collected was eight thousand. ये सबसे मेन इंफॉर्मेशन अभी तक आई। फिर इसके बाद क्या है, of these state one had fifteen percent. अब आगे के डेटा को टेबल में फिट करना है, तो क्या करना है समझ आया यहाँ से आपको पता चला कि भाई तीन तरह के से आपके पास तो व्हीकल्स हैं और चार स्टेट के अंदर इसको रखना है। जैसे मैंने कहा पहले आपके पास फॉर सपोज स्पेस कम पड़ जाएगा, स्टेट आपके पास है वन, स्टेट आपके पास है टू, स्टेट आपके पास थ्री और फिर स्टेट आपके पास है फोर। ये चार तरह के तो स्टेट्स हैं। अब इसको तीन तरह की कैटेगराइजेशन में रखना है। कैसे कैसे रखना है आपने, इसमें आपको पता है कि भाई हमारे पास जो है तीन तरह की कैटेगरी है, एक आपके पास है डीजल व्हीकल, एक आपके पास है पेट्रोल व्हीकल और एक आपके पास है टोटल इलेक्ट्रिक व्हीकल। तो ये तीन तरह की तो कैटेगरी होगी। और साथ में जैसे आप डेटा को पढ़ेंगे तो आपको पता चला स्टेट वन के अंदर 15% व्हीकल्स हैं। स्टेट वन हैड 15% और टोटल कार्स, जितनी भी टोटल गाड़ियां हमारे पास है, टोटल गाड़ियां कितनी है 8000, उसमें से स्टेट वन के अंदर कितनी है 15%। आपको ये पता चला, यहां से आपने डेटा फिल कर दिया कि स्टेट वन के अंदर क्या ना है आपके पास 15% आपके पास टोटल गाड़ियां हैं। अब इसकी टेबल बना लेते हैं यहाँ से, चार लाइंस में आपके पास है, चार डेटा कुछ ऐसा दे रखा है और जैसे जैसे क्वेश्चंस होगा उसके हिसाब से हम आगे चले। स्टेट वन में जो गाड़ियां है 15% है और उसके अंदर जो है हमारे पास डीजल, पेट्रोल और इलेक्ट्रिक, उसका जो रेशियो है वो 3 4 1 में है। तो डीजल 3, पेट्रोल 4 और इलेक्ट्रिक आपके पास 1, ये रेशियो की फॉर्मेट में चीजें दे रखी। सेकेंड आपने पढ़ा, इसके बाद स्टेट टू का डेटा है, तो 20% गाड़ियां है, स्टेट टू के अंदर गाड़ियां कितनी है 20%, और उन 20% गाड़ियों के अंदर जो रेशियो है डीजल पेट्रोल इलेक्ट्रिक का 5 3 और 2 है। दिस इज 5 3 और 2। फिर से आपको एक रेशियो पता चला। सिमिलरली जब आप देखेंगे तो आपके पास स्टेट थ्री का डेटा है। स्टेट थ्री के अंदर गाड़ियां कितनी है 30%। तो आपने देखा भैया गाड़ियां कितनी है हमारे पास 30%, और इसके अंदर जो रेशियोज है वो क्या रेशियो हमारे पास 4 5 और 4 रेशियो 5 रेशियो 3। साथ में आपने ये भी पढ़ना है क्या वही चीजें गिवन है डीजल पेट्रोल और इलेक्ट्रिक। यस, वही सीक्वेंस में बातें कर रखी है, पहले भी डीजल पेट्रोल इलेक्ट्रिक है और सेकंड और थर्ड में भी वही है। अब अगर आपके पास फॉर सपोज स्टेट फोर का डेटा नहीं भी होता, जैसे आपको नहीं पता स्टेट फोर में कितने परसेंटेज गाड़ियां हैं, अगर ये डेटा जैसे यहाँ पे तो गिवन है स्टेट फोर में कितनी परसेंट गाड़ियां है 35%, लेकिन अगर ये चीज नहीं भी गिवन होती तो आप निकाल सकते हैं। कैसे, टोटल परसेंटेज वाइज डिस्ट्रीब्यूशन 100 रहा होगा, उसमें से तीन हमें ऑलरेडी पता चल गया, तो अगर हमें तीन का वैल्यू पता चल गई, इनका सम करेंगे आपके पास 65, जब आप 100 में से 65 को माइनस करेंगे तो आपके पास रिमेनिंग क्या रह जाता 35, जो कि स्टेट फोर का। बट इसमें ऑलरेडी इन्होंने दे दिया सारा डेटा आपके पास, कुछ आपको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं। स्टेट फोर के अंदर जो आपके पास है गाड़ी है 35%, उसके अंदर जो रेशियो डीजल पेट्रोल इलेक्ट्रिक का है वो सेवन रेशियो फाइव रेशियो टू। ठीक है भाई, इस तरीके से आप इस चीज को देख सकते हैं। अब आगे की इंफॉर्मेशन क्या है क्वेश्चन वाइज हमें देखना है, सारा कुछ हमने लिख लिया, इसमें क्वेश्चन में पूछा क्या है उसको देखते हैं। जैसे पहले एक चीज को समझिए, अगर फॉर सपोज आपको निकालना पड़ जाए स्टेट वन से, आपको ये बताए कितनी परसेंट गाड़ियां हैं, तो आप कैसे बताएंगे? क्या बताना है, स्टेट वन में कितने परसेंट गाड़ियां, कितनी गाड़ियां हैं, तो परसेंटेज वाइज पता है कितना हमारे पास है 15% है, और 15% किसका, टोटल का। तो हम बोल सकते हैं ना ऐसा कि 15% गाड़ियां है आउट ऑफ 8000। किसी भी चीज का 15% आप बेसिक से निकाल सकते हैं। अदरवाइज या आप ऐसा कहिए कि भैया मैं अगर बिल्कुल बेसिक से लिखूं 15 परसेंटेज का मतलब है हंड्रेड, ऑफ का मतलब है मल्टीप्लाई इंटू एट थाउजेंड। जब भी आपको ऐसे परसेंटेज में दिखेगा दो जीरो से आप दो जीरो मन में काट सकते हैं, आपके पास फिफ्टीन इंटू एटी बचेगा, तो यही तो नंबर आपके पास बचेगा फिफ्टीन इंटू एटी। और जब फिफ्टीन की मल्टीप्लाई आप एटी में करेंगे, फिफ्टीन एट से आपके पास वन ट्वेंटी होता है, इधर से आपके पास ट्वेल्व हंड्रेड। अब यहाँ से समझने की बात क्या है कि अगर कहीं भी आपके पास स्टेट वन में गाड़ियां निकालनी पड़े तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं फिफ्टीन परसेंट किसका है, एट थाउजेंड का। इस परसेंटेज में दो जीरो नीचे आएगी और एट थाउजेंड में दो जीरो ऊपर है, दोनों कैंसिल हो जाएगी। अगर हमें ट्वेंटी परसेंट निकालना है तो आप जब ट्वेंटी परसेंट निकालेंगे किसका, एट थाउजेंड का, इसका मतलब ही क्या है, ट्वेंटी की मल्टीप्लाई करनी है आपको किसमें, एटी में। ये कहाँ से आता है, परसेंटेज के बेसिक कॉन्सेप्ट से आता है कि परसेंटेज से दो जीरो आपके पास डिवीजन में रही होगी, वो दो जीरो को कैंसिल कर तो बचेगा क्या, ट्वेंटी इंटू एटी। और ट्वेंटी एटी का मतलब क्या है, टू की मल्टीप्लाई एट में करना, तीन होता है, दो जीरो आगे तो जीरो। इसी तरह से स्टेट थ्री निकाला तो आप डायरेक्ट निकाल सकते थे, इसका मतलब है थर्टी इंटू एटी, और थर्टी इंटू एटी का मतलब क्या है, एट थ्री सा ट्वेंटी फोर, टू जीरो आपके पास है तो टू जीरो आपके पास। ऐसी बातें समझ आई होगी। अगर कहीं आपको निकालना पड़ जाए स्टेट फोर में गाड़ियां तो आप डायरेक्ट बोल सकते हैं कितना है, थर्टी फाइव इंटू एटी, ठीक है, इसको हम बोलेंगे सेवेंटी इंटू फोर्टी, और सेवेंटी का मतलब होता है टू एट डबल जीरो। ये बातें आपको समझ आ रही होगी कि कैसे अगर किसी का डेटा में निकालना है तो हम बिना कैलकुलेशन किए निकाल सकते हैं, या कैलकुलेशन भी करेंगे तो थोड़ा मिनिमम करेंगे ताकि हमारे पास टाइम को थोड़ा बचा सके। अब आगे की बातें, जैसे स्टेट वन में आपको निकालना है डीजल गाड़ियाँ कितनी है। स्टेट वन में अगर पूछा जाए डीजल गाड़ियाँ कितनी, तो पहले आपने बोला कि डीजल स्टेट वन में गाड़ियाँ कितनी है, आपने बोला फिफ्टीन इंटू एटी, और इसमें क्या निकालना है, डीजल की गाड़ियाँ निकालना। तो डीजल गाड़ियाँ है कितनी हमारे पास, थ्री। कितने में से टोटल कितना यूनिट्स हमारे पास, four plus three seven, seven plus eight, three by eight. ये बात समझ आई। हमने डीजल की गाड़ियां पहले निकाला नहीं है, उसको लिख दिया सर फिफ्टीन इंटू एटी, टोटल गाड़ी आपके पास स्टेट वन में फिफ्टीन इंटू एटी है, ये हमने अभी सीखा। अगर डीजल निकाला तो थ्री आउट ऑफ एट, आप या तो बेसिक यूनिट मेथड बोल दीजिए इसको कि हमें बात पता है क्या, क्या एट यूनिट्स हमारे पास है, उसकी वैल्यू रियल में कितनी है, फिफ्टीन इंटू फिफ्टीन इंटू एटी। आप कहेंगे वन यूनिट की वैल्यू क्या होगी, यहां से बोल सकते हैं भैया फिफ्टीन इंटू एटी और वन यूनिट का मतलब है डिवीजन में आ जाता है ऐसा कुछ। आपको निकालना है किसकी वैल्यू, थ्री यूनिट्स की। तो जब थ्री यूनिट्स की वैल्यू निकालेंगे तो ये थ्री मल्टीप्लाई में आपके पास यहाँ आ जाएगा। अब इस चीज को हम बेसिक से लिखने के बजाय डायरेक्ट लिखना, अगर आपने निकाला है डीजल तो यहाँ पे थ्री आउट ऑफ एट, आपने निकाला है फॉर सपोज पेट्रोल तो फोर आउट ऑफ एट, आपने निकाला इलेक्ट्रिक तो यहाँ पे वन आउट।
सिमिलरली आप देख सकते हैं बाकी डेटा का भी, फॉर सपोज स्टेट 2 में जाना है और आपने डीजल गाड़ियां निकाली, तो आप बोलेंगे स्टेट 2 में गाड़ियां कितनी है, 20 टू 80। और जब आपने पेट्रोल निकालना है, पेट्रोल का मतलब है 3 आउट ऑफ कितने में से सबका सम कितना हमारे पास, 5 प्लस 3 8, 8 प्लस 2 10, 3 बाई ऐसे करके आप कर सकते हैं। मैं क्यों इस चीज़ को कह रहा हूँ कि हमें कैलकुलेट नहीं करना, जहाँ रेशियो पूछे जाएगी वहाँ बहुत सारी चीज़ें कट जाएगी, तो मैं हर चीज़ को कैलकुलेशन की तरफ नहीं लेके जाना। स्टेट 3 में आपको फॉर सपोज इलेक्ट्रिक व्हीकल निकालना, तो आप क्या बोलेंगे, स्टेट 3 में जो व्हीकल्स है वो आपके पास 30 इंटू एटी है, 30 इंटू एटी। और इलेक्ट्रिक निकालना है तो इलेक्ट्रिक कितने हमारे पास, 3, कितने में से टोटल यूनिट्स देख लीजिए, 4 प्लस 5 9, 9 प्लस 3 आपके पास। आप ऐसे करके निकाल। और जहां पूछेगा भाई इनका रेशियो बता दो, हमने ऊपर निकाला और नीचे निकाला, इन दोनों का रेशियो बता दो। रेशियो का मतलब है डिवाइड कर। अब जो चीज़ें कैंसिल होने वाली होगी उसे कैंसिल कर सकते हैं, जैसे इस 80 से 80 कट जाएगा, आप चाहे तो और भी चीज़ें काट सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें कट जाएगी, 0 0 कट जाएगी आपके पास, इधर 3 से 3 कट जाएगा, ठीक है, 10 से 12 कट जाएगा, 5 6 0 0 आपके पास, 3 से फिर कट जाएगा 2 और 2 से 2 कट जाएगा। तो करने के लिए चीज़ें जब आएगी तो हम उस हिसाब से देख लेंगे। बट बातें सम, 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 आपके पास समझने की ये है, हमें जब तक रियल नंबर निकालने की जरूरत नहीं पड़ेगी तो हम रेशियो की परसेंटेज पूछेगा तो भी रेशियो चाहिए, डेटा को ऐसे यूज कर सकते हैं। आई गेस चीज़ें क्लियर होगी। फर्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कुछ ऐसा बोला गया है, what is the ratio of the diesel car in state 4 to electric cars in state 3। आपको रेशियो निकालना है, क्या निकालना है, रेशियो ही निकालना है। Diesel from state 4 and electric from state 3। तो भैया डीजल लेनी है कहाँ से, स्टेट 4। तो पहले डीजल देखा हमने, कौन से स्टेट से, 4 से। पहले स्टेट 4 में गाड़ियां देखें कितनी है, 35 इंटू एटी, और इसमें डीजल निकालनी है। डीजल का मतलब कितना हो गया हमारे पास, 7 आउट ऑफ कितने में से, सबका सम करेंगे तो 14, 7 प्लस 5 12, 12 प्लस 2 14। बात समझ आई। अब इसका रेशियो लेना है, किसके साथ रेशियो लेना है इसका, स्टेट 3 से इलेक्ट्रिक लेनी है। तो स्टेट 3 से जब आप इलेक्ट्रिक लेंगे, ये लिख देता हूँ, स्टेट 3 से इलेक्ट्रिक, क्या करना है, इलेक्ट्रिक गाड़ियां लेनी है, वो क्या आने वाली है उसको। स्टेट 3 में गाड़ियां कितनी है हमारे पास, 30 इंटू एटी। भाई 30% ऑफ 8000 निकालेंगे तो उसको निकालने की बजाय हम डायरेक्ट उसको लिख रहे हैं 30 इंटू एटी। और यहाँ से आपके पास इलेक्ट्रिक लेना है, तो इलेक्ट्रिक का मतलब क्या होगा, 3 आउट ऑफ टोटल कितना हमारे पास है, seven plus five plus four nine, nine plus आपके पास 3।
बात समझ आ रही है कि कैसे आपके पास नंबर्स है। थर्टी इंटू एटी तो स्टेट थ्री में टोटल गाड़ी हुई, थर्टी इंटू एटी। इलेक्ट्रिक लेना था तो हमने क्या किया, थ्री आउट ऑफ ट्वेल्व, तो थ्री अपॉन ट्वेल्व। अब दोनों चीज़ों का रेशियो लेना है। रेशियो का मतलब जो चीज़ें कैंसिल होने वाली होगी उसे कैंसिल। जैसे यहाँ भी डिवीजन में एटी है, इधर भी आपके पास कैंसिल कर सकते हैं। आप चाहते तो सेवन से ट्वेल्व को काट दीजिए, सेवन से फोर्टीन कट जाएगा टू टाइम्स। इधर आपके पास क्या है, थ्री से ट्वेल्व कट जाएगा फोर टाइम्स। और क्या क्या किससे कैंसिल हो सकता है, इधर थर्टी फाइव है, इसमें भी फाइव है, इसमें फाइव है, इसे फाइव से काट लीजिए, फाइव से कटेगा सिक्स, फाइव से कटेगा। जो नंबर्स बच गए उसको मैं लिख दूँ, बाकी काटने को आप काट सकते हैं। मैं लिखा इधर सेवन अपॉन टू और इधर आपके पास बचा है सिक्स बाई, आप इसको थ्री बाई टू लिख सकते थे बट कोई बात नहीं, ऐसे समझ लीजिए कि यहाँ से हमारे पास रेशियो लेना है। और जब भी चीज़ों को रेशियो लेना होता है तो इसका मतलब क्या है, अगर आपको बेसिक कैलकुलेशन पता है तो ऐसे मैं लिखने के लिए लिख देता हूँ यहाँ पे, चलो ऐसे आने के लिए सेवन बाई टू डिवीजन में है सिक्स बाई। जब भी चीज़ें ऐसे आपके पास होती है तो हम उसको रिवर्स में उल्टा ले जाते हैं। इसका मतलब भी क्या हुआ, सेवन बाई टू है और ये सिक्स बाई फोर ऊपर जाके क्या बन जाएगा, फोर बाई सिक्स। आप इसे कैंसिल कर दीजिए जहां आपके पास कैंसिल, टू से फोर कट जाएगा टू टाइम्स, टू से सिक्स कट जाएगा थ्री टाइम्स। रेशियो क्या आ जाए आपके पास सेवन बाई थ्री, जो कि हमारे पास ऑप्शन नंबर थ्री में है। करेक्ट कर सकते थे, समझाने के लिए मैंने ज़्यादा चीज़ें लिखी है, अदरवाइज हम लोग सिक्स और फोर को यहीं काट सकते थे और यहाँ टू से टू कट जाता, आपके पास सेवन रेशियो थ्री करेक्ट आएगा। समझाने की बातें अलग होती है और लिखने की चीज़ें अलग होती है। एग्जामों में आपको टाइम ही बचाना है कि कितना टाइम आप सेव कर सकते हो, आपके मार्क्स बढ़ने वाले। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। देखिए अगर आपको समझने में दिक्कत है तो आपने क्या करना है, यूट्यूब पे हमारे प्लेलिस्ट में जाना है और वहाँ से आपको, या फिर आप सर्च कर सकते हैं परसेंटेज के बेसिक लेक्चर्स हमने प्रोवाइड किए हैं, परसेंटेज के या रेशियोज के जो भी आपके पास है बेसिक क्लासेस, जहाँ से हम लोग सारे कॉन्सेप्ट समझते हैं। अगर आपको ये चीज़ें समझने में इशू आ रहा है तो उसका मतलब है कि ना कहीं आपके बेसिक कॉन्सेप्ट बहुत ज़्यादा वीक है। आपको सबसे पहले काम करते हैं basic understanding of percentage and ratio proportion. Second question की तरफ चलते हैं। सेकंड में आपके पास डेटा में कुछ ऐसा आ गया है, आपको परसेंटेज निकालना है। Compute the percentage of total electric vehicles to total cars of all the state. Percentage पूछा किसका है, टोटल इलेक्ट्रिक गाड़ियां पूछी, किसके रेस्पेक्टिवली, टोटल गाड़ियां स्टेट से। स्टेट से टोटल गाड़ियां तो एट थाउजेंड है, लेकिन टोटल इलेक्ट्रिक कितनी है वो निकालनी है। जैसे कैसे निकालेंगे टोटल इलेक्ट्रिक, कैसे निकलेगी, पहले आपने निकालना स्टेट में गाड़ियां कितनी है, फिफ्टीन इंटू एटी। जब इलेक्ट्रिक निकालने जाएंगे तो आप क्या कहेंगे, वन आउट ऑफ में से टोटल में से four plus three seven, seven plus one eight.
फिर से आपको निकाल, स्टेट टू में जाएंगे तो गाड़ियाँ कितनी है, ट्वेंटी इंटू एटी। मैं बेसिक लिख रहा हूँ, अदरवाइज आप डायरेक्ट कॉमन लेके कर सकते हैं बहुत सारी चीज़ें। इधर से आपके पास इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ कितनी है, टू। आउट ऑफ कितने में से टोटल आपके पास है five three eight, eight plus. State three में हम चले गए, स्टेट थ्री में गाड़ियाँ कितनी है, थर्टी इंटू एटी। और जब इलेक्ट्रिक निकालने की बात ही आई तो हमारे पास आया थ्री आउट ऑफ कितने में से टोटल सम किया, five plus four nine, nine plus three. State four में हम चले गए तो हमने गाड़ियाँ निकाली, पहले निकाला कि टोटल गाड़ियाँ कितनी, थर्टी फाइव इंटू एटी। और जब इलेक्ट्रिक की बातें करें तो इलेक्ट्रिक कितना हमारे पास टू, कितने में से total seven plus five twelve, twelve plus two fourteen. इस बेसिक कैलकुलेशन को आपने करना है। आप चाहे तो एटी को कॉमन लेके कर लीजिए अगर इजी लगे आपको, लेकिन यहाँ पे नंबर्स क्योंकि सारे कटने वाले हैं तो आप चाहे तो ऐसे बेसिक से कैलकुलेशन, अदरवाइज अगर नंबर कट नहीं रहा होता तो हम इस एटी को कॉमन ले सकते थे। और भी कोई नंबर्स ऐसा जो सब में होता तो उसे कॉमन लेके बाहर एक ही बार कैलकुलेशन। नंबर्स ईजी है तो डायरेक्ट कर लेते हैं। इधर टेन टाइम्स कटा तो आपके पास आ गया वन फाइव जीरो, इधर से आपके पास है जीरो जीरो कट गया, आठ सोलह बत्तीस थ्री ट्वेंटी। इधर से आपके पास कितना है भाई, तीन से जाएगा चार बार, चार से जाएगा बीस बार, बीस की मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर से कितना हमारे पास, टू से काट लिया सेवन, सेवन से काट लिया फाइव, एट फाइव ज़ा फोर्टी, फोर हंड्रेड। तो टोटल इलेक्ट्रिक गाड़ी आपके पास कितना है, इन सब का सम आपने कर six hundred, four hundred, one thousand हो जाएगा। वन थाउजेंड के बाद इधर देखेंगे तो आपके पास fourteen hundred, fourteen hundred seventy, one four seven zero, हज़ार है आपके पास, तीन सौ, चार सौ, चौदह सौ सत्तर, वन फोर सेवन जीरो आपके पास टोटल गाड़ी है। इसको परसेंटेज में चेंज करना, परसेंटेज किसके रेस्पेक्टिव मुझे आपको इलेक्ट्रिक व्हीकल निकालनी थी टोटल गाड़ियों के रेस्पेक्टिव, तो जो परसेंटेज आपको निकालना है वन फोर सेवन जीरो का, वो एट थाउजेंड के रेस्पेक्ट निकालना है। विजिबल I guess. और जब भी किसी चीज़ का परसेंटेज हम निकालते हैं तो बेसिक से बोले तो हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई कर। आप यहाँ से बेसिक कैलकुलेशन का यूज़ कीजिए और जो जिससे कैंसिल हो उसे कैंसिल, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो, एक ज़ीरो से एक ज़ीरो। अब बस आपके पास बचा वन फोर्टी सेवन जिसको आपने डिवाइड करना है, one four seven divide by eight, eight से जाएगा तो आपके पास वन ज़ा, इधर से बचेगा सिक्स सेवन, सिक्स सेवन के बाद हो गया मतलब सेवन, एट एट ज़ा चलेगा, थ्री फोर, इधर से थ्री बचेगा, three zero, eighteen point something answer है ना, तो ये है ना ये है, दो आंसर है, आप देख लीजिए। थ्री जीरो पे क्या चलेगा, एटीन, एट थ्री ज़ा ट्वेंटी फोर चलेगा, इधर से आएगा थ्री और आगे आप देखेंगे तो थ्री।
तो आंसर क्या आएगा? 18.37। बस आपने बेसिक से 147 को डिवाइड कर देना था किससे, 8। बेसिक कैलकुलेशन पे कर लीजिए, वन ज़ा, फिर आपके पास एट ज़ा, और फिर उसके बाद पॉइंट थ्री पूरा कटेगा तो आपके पास एटीन, वही हमारा आंसर है, जो कि ऑप्शन नंबर आई गेस बातें समझ आई होगी। परसेंटेज कैसे निकालना था, यहीं पे आप रेशियो भी ले सकते थे, बट क्योंकि रेशियो लेने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है, नंबर्स ईजी है तो हमने उसी नंबर पे निकाला। आपने सबसे ल-, सबसे निकाला क्या, इलेक्ट्रिक, और उसके बाद आपने उसको परसेंटेज निकाला। अब आपके पास क्वेश्चन है, एज एन अगर आप होमवर्क टाइप से करें, आपने क्या करना है, सारे स्टेट से डीजल गाड़ियों का परसेंटेज निकाला। डीजल गाड़ियाँ निकालेंगे आप पहले स्टेट 1 से, जैसे ऐसे करके निकाला, स्टेट 2 से, 3 से और 4 से, और उसका परसेंटेज निकालना है किसके रेस्पेक्टिवली, टोटल गाड़ियों के, टोटल मतलब 8000 के रेस्पेक्टिवली। ऐसे करके आपने डीजल का परसेंटेज बताना है, कमेंट सेक्शन में बताना है कि क्या आपके जितना ज़्या-, जितना ज़्यादा आप उसी क्वेश्चन को करेंगे उतना ही ज़्यादा आपके कॉन्सेप्ट क्लियर होंगे। मैं पहले भी बोला हूँ कि आपके पास अगर आपको ये चीज़ें समझने में दिक्कत आ रही है, परसेंटेज और रेशियो की बेसिक चीज़ें आप पहले समझें, तो आपके पास यूट्यूब पे आपको मिल जाएगी। आप चैनल पे सर्च कीजिए परसेंटेज, रेशियो और डाटा इंटरप्रिटेशन की बेसिक बात। भाई अभी नेक्स्ट चीज़ को चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ इस तरह से आपके पास है, what is the difference between, difference पूछा है, अब किस किस का डिफरेंस पूछा है उसको देखिए। What is the difference between the number of the petrol cars and state 3 diesel car state? Difference लेना है, किस किस का डिफरेंस लेना है, स्टेट 3 से पेट्रोल और साथ में डीजल लेना है स्टेट 1 से। पहले स्टेट 3 में गाड़ियां देखते कितनी, स्टेट 3 में गाड़ियां कितनी हमारे पास, 30 इंटू एटी। मैं पहले इनिशियली बोला कि कहाँ से आपके पास 80 आ रहा है, ये 80 आपके पास क्या है, परसेंटेज है। हमने परसेंटेज का 8000 के दो जीरो कैंसिल कर थर्टी परसेंट ऑफ 8000 निकालेंगे तो वो यही होता है, दैट इज 2400। मैं उसको लिख नहीं रहा हूँ क्योंकि जरूरत नहीं पड़ी अभी तक, मल्टीप्लाई करके आपको जरूरत नहीं पड़ी। What is the difference between the number of the petrol cars state 3? तो स्टेट 3 में गए और पेट्रोल गाड़ी है, पेट्रोल कितना हमारे पास 5, कितने में से, टोटल में से, तो टोटल कितना हमारे पास 12। इसका डिफरेंस निकाला है डीजल स्टेट 1 से, तो स्टेट 1 में गए हमारे पास गाड़ियां कितनी है, 15 इंटू एटी, और इससे डीजल लेना है तो डीजल का मतलब 3 आउट ऑफ कितने में से, टोटल में से, जो कि हमारे पास आएगा four plus three seven, seven plus. अब इस बेसिक से कैलकुलेशन को करना है और आपके पास आ जाएगा। देखिए क्लैट जो 2024 का था कंपेरेटिवली काफ़ी ज़्यादा ईजी था एज कंपेयर टू आप पिछले साल से देखते हैं 2020। तो ये क्वेश्चंस आपके पास बस डेटा के फॉर्मेट में आपने टेबल बनानी थी और टेबल बनते ही फिर बेसिक से कैलकुलेशन है, कुछ भी इन्होंने डिफिकल्ट नहीं दिया।
यहाँ से देख लीजिए, डिफरेंस करते हुए आपको कैंसिल करना है, कैंसिल करेंगे जो आपको सही लगे। थ्री से आपके पास कट जाएगा फोर टाइम्स और फोर से कट जाएगा ट्वेंटी, ठीक है भाई, एट से कट जाएगा ये टेन टाइम। इधर मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास आएगा हंड्रेड और मल्टीप्लाई करेंगे माइनस वन थाउजेंड में किस चीज़ को माइनस करना है, इधर से आपके फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर फिफ्टी और फोर फिफ्टी में एक ज़ीरो है तो ज़ीरो करेंगे, और जैसे आप माइनस करेंगे आपके पास आंसर क्या जाएगा, थाउजेंड में से फोर फिफ्टी ज़्यादा तो क्या बचेगा, दैट इज फाइव फाइव जीरो. वही हमारा आंसर है, ऑप्शन नंबर आपके पास। आई गेस बातें समझ आई होगी, क्लियर हुआ होगा कहीं ना कहीं कॉन्सेप्ट, और उसके आपके पास सारी बातें। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में यहाँ से बोला what is the average number of the diesel cars in the. अब देखो एवरेज पूछ लिया, वही बेसिक बातें पूछी हुई है बार बार, परसेंटेज पूछ लिया, रेशियो पूछ लिया और उसके बाद क्या है फिर एवरेज पूछ लिया। बार बार मैं कहता हूँ these are the three backbones of the arithmetic. First percentage ratio, second is comparison और थर्ड इज हम average. What is the average number of the diesel car in state. सारे स्टेट से आपने गाड़ियां निकालनी है डीजल की और उसके बाद क्या करना है उसको एवरेज निकालना है, मतलब जितने भी आपके पास है उसे हम डिवाइड कर देंगे। चार स्टेट है तो चार से डिवाइड कर देंगे। देखते हैं स्टेट वन में जो गाड़ियां हैं फिफ्टीन इंटू एटी, डीजल लेना है तो मतलब थ्री, कितने में से, टोटल एट में से। स्टेट टू में आप गए तो गाड़ियां कितनी है ट्वेंटी इंटू एटी, डीजल आपको लेना है तो फाइव आउट ऑफ कितने में से, सबका सम करेंगे तो एट। स्टेट थ्री में गाड़ियां कितनी है थर्टी इंटू एटी, और जब आपने डीजल निकालना है तो फोर आउट ऑफ कितने में से, सबका सम करेंगे तो ट्वेल्व, प्लस इधर से आपके पास है थर्टी फाइव इंटू एटी, और जैसे आपको क्या लेना है डीजल गाड़ी लेनी है, डीजल का मतलब क्या है सेवन आउट ऑफ फोर्टीन। इस कैलकुलेशन आपने सॉल्व करना है और जो भी आपके पास आंसर आएगा उसे डिवाइड करना है, एवरेज निकालना है। अगर आपको एवरेज का आइडिया नहीं है तो बेसिक वीडियो आप देख सकते हैं, वहां से आपको पता चलेगा कैसे हम करते हैं। एट से जाएगा आपके पास टेन टाइम्स, इधर से आएगा आपके पास फोर फाइव। देखो नंबर्स ऐसे होते हैं जहां मल्टीप्लाई मतलब नहीं कर पाते, डिवीजन नहीं कर पाते, कॉमन ले सकते थे क्योंकि सब में आपके पास कॉमन एट एटी है तो एटी को एक ही बार में मल्टीप्लाई करते हैं, बट क्योंकि नंबर इजी है तो हमें ज़्यादा जरूरत नहीं पड़ती। यहीं से कट जाएगा, एट से कट जाएगा, कितना एटी था ना हमारे पास ये सेवन, देखिए मैंने ट्वेंटी इंटू इधर आपके पास ज़्यादा है ना, five three eight, eight plus two ten है ये, five plus three plus eight ten, ten से आपके पास जीरो जाएगा, एट टाइम्स बचेगा तो एट आपके पास फोर्टी, फोर्टी इंटू टू एटी, तो यहाँ से एट हंड्रेड।
इसे काट सकते हैं फोर जाएगा थ्री, थ्री से जाएगा टेन, टेन का मतलब हो जाएगा एट। इधर से आप देखेंगे सेवन से जाएगा फोर्टीन टू टाइम्स, टू से जाएगा आपके पास फोर्टीन। थर्टी फाइव का डबल होता है सेवेंटी, सेवेंटी का डबल होता है आपके पास फोर्टीन, फोर्टीन हंड्रेड। सेवन से गया टू, टू से गया आपके पास फोर्टी, और फोर्टी के मल्टीप्लाई आप करेंगे तो that is fourteen hundred. Thirty five into forty that is fourteen. अब इन सब का आपने सम करना है, सम कर लीजिए बेसिक कैलकुलेशन से। जैसे आप सम करेंगे इधर से आपके पास sixteen hundred, fourteen twenty eight, twenty eight plus three thousand हो जाएगा ये थ्री थाउजेंड, थ्री थाउजेंड के बाद आपके पास थ्री फोर फिफ्टी, ठीक है, सही कैलकुलेट किया होगा। आठ आठ सोलह, सोलह का मतलब होता है आपके पास फोर्टीन टू ज़ा twenty eight plus thirty, thirty plus four, thirty four five percent. अब जब इसका एवरेज निकालना है तो एवरेज का मतलब है जितने भी स्टेट है, स्टेट से हमारे पास चार, चार से डिवाइड कर दीजिए इसको। और जैसे ही <coughs> फोर से डिवाइड करेंगे आपके पास पहले तो एट टाइम जाएगा, एट वाले हमारे आंसर तीन है, देखते हैं क्योंकि पूरा डिवाइड नहीं हो रहा तो हम कह सकते हैं ये तो पूरा हो जा रहा है, पूरा होगा नहीं वैसे आंसर ये आ जाएगा। देखते चलो कोई बात नहीं। एट फोर से आपके पास थर्टी टू, इधर से ट्वेंटी फाइव बचेगा, इधर से आपके पास चलेगा एट सिक्स ट्वेंटी फोर, वन जीरो बचेगा, एट टू से आप चलेंगे तो टेन और point five, eight sixty two point five जो कि ऑप्शन नंबर बी में है। ये हमारा आंसर है जो कि हमारा एवरेज है, और किसी भी तरीके से आप बेसिक कैलकुलेशन का यूज करके आप निकाल सकते थे। सारे स्टेट से आपने डीजल गाड़ियां ली और डीजल का फिर एवरेज निकालना है। ठीक है, इस बात को पहले भी कि एवरेज का मतलब क्या होता है। किसी भी चीज़ में जब हमें एवरेज निकालना है इसका मतलब होता है कि भाई सबका हम लोग सम कर लेते हैं और उसको जितने भी नंबर है उससे डिवाइड करते हैं। सम हमने किया और जितने नंबर से मतलब नंबर्स कितने, बस चार नंबर डिवाइड कर, वही हमारा आंसर। एक और क्वेश्चन इसके ऊपर है या दो क्वेश्चन है अभी, उसके बाद हम लोग नेक्स्ट पार्ट में, मतलब अभी क्योंकि सेकंड पार्ट में इसको देखेंगे जहाँ पे हम बात करेंगे सेकंड पार्ट में बाकी जो क्वेश्चंस हैं, देखिए क्योंकि थोड़ा बड़ा हो गया है, क्वेश्चन समझाने के लिए टाइम लगता है। आप सेकंड पार्ट को देख सकते हैं जहाँ पे हम लोग सेकंड जो पैसेज है उसको डिस्कस किया। नेक्स्ट क्वेश्चन कुछ ऐसा है, 45% of the electric car state 4 are the air conditioners. क्या बोला, 45%, अभी कंडीशन दे दिया इसने, अगर 45% गाड़ी कहाँ से हमारे पास इलेक्ट्रिक गाड़ी स्टेट 4 से वो एसीज होती तो आपको बताना है कि नॉन एसीज गाड़ी कितना हो। बेसिक मतलब क्या है कि भैया 45% गाड़ियां तो है एसी वाली, तो बची हुई गाड़ियां कितनी बची हमारे पास 55, टोटल गाड़ियां 100 होती। अगर 45% गाड़ियों में एसी है तो बची हुई कितनी गाड़ियां नॉन एसी वाली 55%। तो बेसिकली आपको 55% निकालना है। कहाँ से देखते हैं, स्टेट 4 की बात कर रहा है, इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बात कर रहा है। कह रहा है कि स्टेट 4 में पहले गाड़ियां देखो। स्टेट 4 में हमने देखा कि भाई हमारे पास है थर्टी फाइव इंटू एटी।
ठीक है, यहाँ से आपके पास इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ कितनी है, इलेक्ट्रिक गाड़ी आपने देखी तो कितनी हमारे पास 2, आउट ऑफ कितने में से टोटल सम क्या है 14। ये टोटल इलेक्ट्रिक गाड़ियाँ थी। इसने कहा इसमें से 45% गाड़ियाँ एसी वाली है, इसका अगर एसी निकालना होता है इसका 45% निकाल देते हैं, लेकिन एसी वाली नहीं पूछा। What is the percentage of the remaining non AC गाड़ी, नॉन एसी वाली गाड़ियाँ कितनी है, तो हमें नॉन एसी निकालना है, मतलब किसकी वैल्यू निकालनी है 55% की, और 55% का मतलब होता है 55 इंटू परसेंटेज को हम डायरेक्ट लिख सकते हैं, परसेंटेज का मतलब ही 100 होता है। अब इस कैलकुलेशन को बस आपने सॉल्व करना है। देखिए किससे कट रहा है, आप बेसिक से काट लीजिए, 2 से कटेगा 7 टाइम्स, 7 से कटेगा 5 टाइम्स, ठीक है भाई। आप चाहे तो 0 0 काट लीजिए, अदरवाइज डायरेक्ट कट जाएगा, है ना। 20 से कटेगा 4 टाइम्स, 20 से कटेगा 5 टाइम्स। इस 5 से इस 5 को काट लेते, अभी बचा क्या है, 4 बचा और 55 बचा, और जब 55 की मल्टीप्लाई आप 4 में करते तो आपके पास आंसर आएगा। 50 की मल्टीप्लाई जब 4 में करते तो 200 आता है, और जब 5 की मल्टीप्लाई 2 में करते हैं तो 220। ठीक है, हमने 11 का मल्टीपल सीखा हुआ है, 11 में मल्टीप्लाई कैसे करते हैं। आप चाहते तो या पहले 4 की मल्टीप्लाई 5 में कर लेते 20, 20 की मल्टीप्लाई 11 में कर देते। 55 का मतलब होता है 11 इंटू 5, पहले आपने 5 में मल्टीप्लाई कर ली और बाद में 11 से। वैसे भी आप कर सकते हैं, मतलब क्योंकि नंबर्स बहुत ईजी है तो आप जो जैसे चाहे वैसे कर सकते हैं। अभी चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। लास्ट क्वेश्चन है इस, इस पैसेज से, number of the petrol cars in the state 2, तो क्या निकालना है, स्टेट 2 से the number of the petrol cars state 2 से कितना परसेंटेज ज्यादा है, किससे, the number of the diesel car in state. तो जो जो डेटा हमने लेना है, पहली बात तो परसेंटेज निकालना है, कौन किससे कितना ज्यादा है, हमने परसेंटेज में बातें कर रखी है। जब भी परसेंटेज निकालना होता है तो हमें रेशियो चाहिए। रेशियो का मतलब है कि जो नंबर्स कटेंगे उसे काट लेंगे। किस किस को लेना, देखो पेट्रोल स्टेट 2, स्टेट 2 से पेट्रोल, इसका रेशियो लेना है डीजल स्टेट 1। स्टेट 2 में पहले गाड़ियां देखी कितनी, 20 इंटू 80। पेट्रोल भी लेना है, पेट्रोल का मतलब हो गया आपके पास 3, कितने में से, टोटल में से, तो 5 प्लस 3 8 प्लस 2 10। इसका आपको रेशियो चाहिए। Diesel from state 1, state 1 में गाड़ियां कितनी है, 15 इंटू 80, और यहां से डीजल कितनी है हमारे पास 3, आउट ऑफ कितने में से, 8 में से। जब चीजों का हमें रेशियो चाहिए तो रेशियो का मतलब है जो कैंसिल करने वाली चीजें कैंसिल कर। इधर से आपके पास 80, इधर से भी 80, चाहे तो बेसिक से कर ले, कोई बात नहीं। आपको अगर इस बात में क्योंकि रेशियोज में वो आ जाएगा आपको दिक्कत, मैं यहाँ के बजाय इसको ऐसे काट लो, ये जीरो से जीरो, इधर एट से टेन, ज़्यादा इजी मानेंगे क्योंकि रेशियोज में फिर फ्रैक्शन बनता, काटने के लिए वो भी कोई दिक्कत नहीं है। एट्टी एट्टी कट जाएगा, टेन से ट्वेंटी कट जाएगा, और फिर आपको बस यहाँ से इस एट को उधर भेजना है, ये आपको आना चाहिए। पर कोई बात नहीं, हम बेसिक से करते हैं। इधर आपके पास बड़ा eight into three two into two, eight six का कितना होता है फोर्टी एट, इधर आपके पास फिफ्टीन थ्री ज़ा फोर फिफ्टी। ये दो चीज़ें हमारे पास बच गई, इसी पे हमें काम करना। अभी क्या पूछा है, कौन किससे कितना ज़्यादा है। पहली बात तो हमें इस पे काम नहीं करना, हमें इसका भी रेशियो लेना है। आप चाहते तो यहीं से भी काट सकते थे, थ्री से थ्री कट जाता, बाकी आगे काट दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। जो परसेंटेज निकालना है फोर एट्टी फोर फिफ्टी से कितना ज़्यादा है, तो या तो आप ऐसे कहें कि भैया कितना ज़्यादा है ये इससे थर्टी, जब परसेंटेज निकालना है तो थर्टी का किसके बेसिस पे निकालना है परसेंटेज वो लिखा गया है, किसके बेसिस पे percentage, and more than the number of the diesel cars, तो डीजल कार वाला परसेंटेज डिवीजन में लेना है। और जब भी किसी का परसेंटेज निकालना है तो हंड्रेड परसेंट से मल्टीप्लाई। अब मैंने ऐसे कर दिया, बट ऐसे करना एग्जाम के लिए ही नहीं होता, आपने पहले ही चीज़ों को काट लेना था। थ्री से थ्री काट देते हैं, फिर उसके बाद जो भी नंबर्स कटते हैं आपस में फाइव से फिर कैंसिल हो रहा है तो हम काट के छोटा बना लेते हैं। बट ऐसा भी कर रहे हो तो कोई बड़ा पाप नहीं है, आराम से आप बेसिक कैलकुलेशन कर सकते हैं। इधर से आपके पास थ्री जीरो से जीरो, थ्री से फिफ्टीन, अब बस इतना सा है कि हंड्रेड को फिफ्टीन से डिवाइड कर, और हंड्रेड को जब फिफ्टीन से डिवाइड करेंगे तो आपके पास क्या आएगा सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन। आप कैंसिल कर लीजिए, फाइव से थ्री, फाइव से ट्वेंटी, तो ये ट्वेंटी बाई थ्री हो गया। जब ट्वेंटी को थ्री से डिवाइड करेंगे तो सिक्स टू बाई थ्री आता है। सिक्स टू बाई थ्री का मतलब ही क्या होता है सिक्स पॉइंट सिक्स सेवन परसेंट। ऐसे करके आप निकाल सकते हैं। दीज आर बेसिक कैलकुलेशन जो हम लोग यूज करते हैं। आई गेस ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, यहाँ से आपको आइडिया मिला होगा कि क्लैट में किस तरह के क्वेश्चंस आपके पास आते हैं। ये क्लैट का पैटर्न अलग है, दूसरे Law Entrance का अलग है। यहाँ पे केसलेट डीआई आती है, बाकी में आपके पास सिंगल वन लाइन क्वेश्चन। अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स को शेयर कर सकते हैं। आप सेकंड पार्ट भी देख सकते हैं जहां हमने सेकंड पैसेज को डिस्कस किया। और अगर आपको समझने में इशू आया है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले बेसिक अंडरस्टैंडिंग बनानी है मैथ्स के क्वेश्चन, जो कि आपके पास हम लोगों ने अपलोड किया हुआ है, आप प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। Thank you very much, have a nice.